हलो दोस्तों बॉस ओफ इने शेय बजार में आपका फिर से स्वागत है एंड इस वीडियो में हम 11 ऐसी कंपणी से लिटे बाते करने वाले हैं जिनके डिजल्ट आते हुए दिखाई दिये थे कल की डिट में तो कल की डिट में वीडियो नहीं पना पाये थे पर आज की डिट में प्रक्षाइब चैनल के साथ दूसरे लोगों को भी करें जाने के साथ कि इस तरहकी की वीडियो आपके बात जेली अधना पर निलती रहें और अगर बात करें कल यह न्गेकर टार्गेट किस तरीके से पता करें और किस तरीकर ट्रेडर और इन्वेश्टर मार्किट मे उसका breakout है तो इसके तरफ आप दियान दीजिए और भी यहां पर विडियो बनाए गई थी तो जाके आप देख लीजिए कि सारी वीडियो की तरफ चलते हैं तो अगर बात करें गनेश Ecosphere Limited तो इसमें से कुछ और 20 रुपे पर शेयर का यहां पर डिविडेंड कंपनी ने देता हुए नजर आई है तो यहां पर ग्याद रखिए गनेश Ecosphere कंपनी का नाम है इन लक्स में रिजल्ट है ओके यहां पर कॉटली रिजल्ट आप देख सकते हैं इस बार के एक्यू तिरी के एक्यू फोर के र रहे हैं 22,542 इससे पहले 21,161 इससे पहले 19,240 तो एक्समेंस पी आप बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं कौटली यह बात करते हैं प्रॉफिक फो दपी एड अगर आम यहां पर देख लेते हैं तो यहां पर देखिए 1847 लक्सें रुपी इससे पहले 2062 इससे पहले 16,25 तो quarterly basis पर company का थोड़ा से डल रहा है तो इस चीट को आपको देखना पड़ेगा बाकी अगर बात करें company करती क्या है तो इससे एक इसे रिडा में अलग से वीडियो बाएंगे देखेंगे कि company किस तरीके से ब्यइब करते हैं पर उसके इसाब से हम आगे का सारा दिशन यर्दे करेंगे बेसिक की बात करें एको और 60 result का VS Isso पहले 8 45 पैसे का था इस से 7 रुपीस 44 पैसे का लुद्फीस घ्रीद उसके लगभा लगभा अच्छा सि यहां आपन पर और देखते हैं इसके लगभा बात करते हैं मंकलम सीमेंट की अक्षी गए थरी श्रीस इमेंट गामने दीखिए थे 60 कि डिपी डिटेंट अच्छा कह से यहंपर कम्पनी ने अच्छा रिजल्ट पेश करें तो इस कंपनी ने भी अच्छा रूपे का डिविडेंट यहांपर रिकमेंड किया है उलाए तुर्य हजाे एंड दुर्री विए अउसे पर इस वेल थास दुर्रेश करते हैं तो सुझेटेकों के भाइस के लिए और गई हैटाफी रिजूर्ट्री विए इंप्रेसिव यहां पर J shu Shape चोड़ी है इस बात करें टोटल एक्पेंस की तो 36,262 इससे पर 28,000 तो एक्सपेंस भी बढ़ता हुए नजा रहे एक्सपेंस पर कंट्रोल करना काफी डिपिकल्ट हो जाता है कि कभी-कभी अग्जो कंपनी एक्सपेंस पर कंट्रोल कर देते हैं आप प्रॉफित बढ़ता ह इस बात करते हैं तो यहां पर थोड़ी बहुत गिरावट यहां के सकते हैं कि प्लैट यहां पर नजर आ रहे हैं इपिस भी देख लीजिए 13 रूपे चौसर पैसे का इसे बढ़ने पांच रूपे का यहां पर यहां पर आप देख सकते हैं इस पंपनी के उपर पंजाब सिंद बेंक इंगर बात करते हैं यहां पर देखें पंजाब यहां पर छोड़ चोड़ बैंक है जो भी भागते हुए काफी नजर आय थे तो यहां पर हम देख लेते हैं कि किस तरीके से यहां पर इस बैंक ने भी परफॉर्म किया है डिविन तो I don't think so, कोई डीक्लियर कि है कि यह वागा तो आप देिख लिजे कि इनलेक्स में आपर रिजल्ट है अगर अगर हम यहां पर बात करते हैं इ Sutra यहां पर Vasily भी इंट्रेस्टेंग होगी सहीं 50 इंट्रेस्ट लेंट होगा है एलो ओवन लक एट लग टोटल इंकम की बात करते हैं तो सबूले गर एक बी और एक सबूले ना सिर्फ याँवर्यडेगे करदो है तो सबारम किया है इसके एलाब हम देख लिए पर यहां पर देख सकते हैं तो लगवा 438.000.000 रुपी इससे पहले अगर बात करते हैं और विज नॉन अब इससे पहले 2.92.000 इससे पहले 81.000 तो मतलब प्रोवीजनिंग तो बिल्कुल ही घटा दिये तो ऐसे बैंक्स हो से थोड़ा दूर रही ह इतने शॉर्टी इतना ज्यादा गैप होना चाहिए यहां पर सब कुछ आपको सपश्ट करते हुए नजर आते हैं आपको किलियर पिक्चर नजर आती है यहां पर NPS भी देखते हैं तो 13.76 से 13.14 से 14.18 तो यहां पर पर NPS भी घटते हुए नजर आ रहे हैं तो इसी पहर थोड़ा सा ध्यान दिजी यहां गटते हुए नजर आ रहे हैं ओके अच्छी बात आप करते हैं यहां पर तो थोड़ा सब मेरे हिसाब सब्सक्राइब बना के रखने चाहिए पंजावेसंद बैंक का नाम है बात करते सारदा सारदा अगर बात करते हैं एनर्जी एंड मिनरेल्स लिमिटेड ये कंपनी का नाम है और अगर हम यहां देखते हैं साथ और फटास पैसे के आपर दिखाया है और और चीजे देखते हैं तो एक्सपेंस देख लेते हैं तो एक्सपेंस भी उसी तरीक बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं इसका इफ्रक नेट प्रॉफिट पर यहां पर अगर अगर देखते हैं तो 111 क्रोड का इसे पर निटी-फॉर इसे पर फाइव माला के आउयरली कशलीन पर सक्वसांटे रही जाए हैं मनद वेसे अंचार के सकते हैं थोरीक हूं ड्रया आनर पर यहां बात करते हैं यहां पर इक और कम्पनी है पर एक और कंपनी है स्पंतना इस कंपणी का नाम है एक तर आप देख लीजियेगा ओके यहाप निके रिजल्ट से लिटे सीधे बात करते हैं तो यहाप नीचे जाते तो ड़ा यहाप देख लीजिये रुपीज और मिलियन में आपर रिजल्ट है, टोटल रिवेन्यू, टोटल इंकम की बात करें, तो 4,656 है, इसे पर 333 ता, इसे पर 4,295 है, यह पर जंप है, टोटल इंकम में, एक्सपेंस की बात करें, एक्सपेंस यहां पर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, इसे बात करें, तो सब देखता कि ही, आप देखिये का कंपनी क्या करते हैं, तो उसके बाद हम देखेंगे, फाइनशेल लिमिटेड और वह सारी कंपनी है गुजरात अमभूजा एक्सपोर्ट लिमिटेड एक्सपोर्ट की कंपनी का भी अच्छा खासा रिजल्ट मतलब अच्छा खासा बिजनस करती हुए आई नजर आ रही है इन करोड़ में आपर रिजल्ट है अगर हम बात करते ट तो एक्सपोर्ट लिए अगर बात करते हैं तो यह आँ देख लिए एक्सपोर्ट लिए एक्सपोर्ट लिए इसे पहले चोओन तो कंपनी ने एदली कॉटर्ली बेसिस पे अच्छा खासा पर फॉर्प यहां पर पॉफिट भी नज़रा रहा है एपस भी यह आपर देख लिए पर फैसे का EPS है तो कंपनी ने अच्छा परकॉर्म किया गुजरात अम्बूजा एक्सपोर्ट लिमिटेड इसका नाम है तो इसे थोड़ा रेडार पर रखिएगा और किट फार्मा की बात करें तो यह शेयर तो 20 रुपे से जैसे रैली बनाई थी इसने 223 रुपे जो हमें नजर आ रहे हैं एक में देजिए इन लक्स में इन करोड में एक बार दिख लिए थे हैं यह लक्स में रिजल्ट हैं यहां पर देख लिए और अमौंट are in LX of rupees और यहां पर अगर हम बात करते हैं quarterly results की standalone result है तोटल इंकम देख लिए 12,303 से बरे 10,004,306 से बरे 11,580 तो टोटल इंकम यहां पर बढ़ती हुली नज़र आती है अच्छी बात है एक्सपेंस देखते हैं तो एक्सपेंस यहां पर 12,890 है जो कि मतलब खाला खाया भी यहां कुछी नहीं गिलास प्रोड़ा बारा ना ओक वाल हिसाब यहां पर नज़र आ रहा है मतलब खर्चे जादा होते हुए नज़र आ रहे हैं और इंकम यहां पर इतनी है नहीं जो कि यहां पर देखेंगे यहां पर एक्सपेंस में कंट्रोल कर लिया जो कि अच्छी बात है और डिवन्यू यहां बढ़ता हुए नज़र 20-30 यहां पर लोस बहुता हुए नज़र आगर धीर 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 कंपनी इस तरीके से करेंगी तो शारद एक दूसान में अच्छा का सा कासा यहां पर कंपनी प्रॉफिट में आ प्शे कासा प्रॉपिट में आ जाए तब उस तरह हम इसके बारे में आपकी अभी द का डिविडेंड यह 27.7 रूपीज का एस वह बात करें तो 1400 यह 1500 के आसपास यहां पर राके जुन-जुन वाले ने भी अपनी होलिंग बढ़ा ही तो थोड़ा सीच की तरब ज्यान दे सकते हैं और इन लेक्स में आपर परफॉर्मेंस है यहां पर बात करते ही कॉर्टरली वेसिस पर टॉटल इंकम टॉटल इंकम घटती हुई नजर आरे है quarterly yearly basis पे total expense की बात करें expense भी यहां पर घटते हुए नजर आरे quarterly basis पे लब फ्लैट है but yearly basis पे काफी यहां पर गिरावट है expense में जो कि अच्छी बात है और profit for the period की अगर NPAT की बात करते हैं after tax की यहां पर देख लिजिए 3,844 इसे पहले 7,180 इसे पहले 6,550 तो yearly quarterly basis पे company का performance काफी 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 लो है तो थोड़ा सा दूरी बना के रखिए mcx से जब आगे कुछ होगा तो देखते हैं अगर बात करते हैं यहां पर अच्छा performance नहीं किया है गिटता हुए नजर आ सकता है EPS भी देखिए 14 रुपे का सीधे हाफ हो गया है 12 रुपे का सीधे यहां पर 7 रुपे का सीधे यहां पर गिराबट अच्छी कासी नजर आईए यहां पर और अच्छी तरीके सिमा पढ़ सकते है अग्जो नोबल यह भी paint company है वोल्ड की शायर नंबर वन company या इस वेल मैं इंडर यहां पर इंछ देख सकते हैं क्योंकि मैं भी आपके सामनी साफ साहत देखते जारा हो हैं मैंने पैली नहीं देखे है शीधे मैने रिजल्ट निकाल के आपके सामनी पेश कर रहां तो सम्टाइंग्स इट भी हैपन कि मैं mm態 कुछ फीगर दल हैं तो उसके से के लिए 3803 तो है पहले 5970 तो यहां पर पर्फामेस की कहां एजरां झाय है तरोटर एक्स निल्ली वेसिसस प्रिप अर भीड़ते हुए नजर ना रहे है यहीं ृच ज्यादा हुआ अगर बात करते हो यहां आप देख सकते हैं पर सबत करते हैं सबस्केरे खेञत तो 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 क्योंकि दूसरी अगर बात करें तो उसके रिजल्ट काफी बहतरी रहा है उसके वरे से यहां पर शेयर लब लब 12-13 परसंट भागा भी था EPS की बात करें तो यहां पर 16 रुपर का EPS यह से बहले 11 रुपर तो yearly wise अच्छा परफॉमेस, quarterly wise गिराबंट अगर बात करते हैं अंबर इंटरप्राइज तो आपको पता ही है एसी बनाने वाली manufacturing कंपनी है बहुत बड़े-बड़े इनके इनलैक्स में आपर result है यहां पर देख लेते हैं अगर total income की बात करते हैं तो यहां पर देखें एक लाग साथ जार ओके यहां पर क्या है इनलैक्स एक लाग साथ जार रुपीज का profit इससे पहले revenue इससे पहले 77,000 इससे पहले 1,315.16 अगर बात करते हैं yearly basis पर यहां पर काफी बैतरी ने और बात करते हैं यहां पर quarterly basis पर लग बुट दूग नहीं से जाता है तो थोड़ा इसकी तरफ ध्यां दिएगा यह काफी impressive नजर आ रहे है total expense की बात करते है तो expense यहां बढ़ते हुए नजर आ रहे है 1,49,000 इससे पहले 73 इससे पहले 124 तो expense में यहां पर yearly यहां बढ़ते हुए नजर आ रहे network for the period की अगर बात करते है तो 7,647 इससे पहले 2,787 इससे पहले 6,280 थी तो quarterly as well as yearly wise यहां पर अच्छा काचा performance की बात करूं तो लगवा 3x यहां पर ज्यादा perform करते हुए नजर आ रहे है तो कल की rate में यह share बागता हुए नजर आ सकता है अगर बात करें 3000 के आसपास यह share चल रहा है अगर यहां पर EPS की बात करते है 22 रुपे का EPS इससे पहले 7 रुपे का था इससे पहले 90 रुपे के आसपास का EPS था एपको बढ़ता हुए नजर आ रहे है तो company का नाम क्या है आपको पते है अम्बर इंटर प्राइस निहां प इससे बात कर लेते एक साइड के नमबर देखें तो काफी बहते है थे company ने जंप भी लगाई थी उसके बाल और काफी अच्छी न्यूज भी यहां पर आ रहे है बीच में यहां पर कुछ यहां पर प्रिंट अच्छा नहीं है तो I'm sorry for that 2134 करोर इसे पहले 1095 से बाले 15 तो yearly quarterly basis पर यहां पर company ने अच्छा है total income में यहां पर जंप लगाई है total expense की बात करते है एक्सपेंसी बढ़ता हूँ नजा रहा है 1876 से बाले 1735 से बाले 1417 तो यहां पर expensive बढ़ता हूँ जहां नजर आ रहे है net profit after tax बात कर लेते हैं तो यहां पर इंकम में बढ़ उतरी है as well as अगर बात करते हैं यहां पर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं अगर यहां पर net profit की बात कर लेते हैं यहां पर if I'm not wrong एक बात कर लेते हैं लगबग सेम है ओके तो कुछ खास यहां पर difference नहीं है इसे अपने portfolio में रखियेगा अपने financial advisor से पूछेएगा अंबर enterprises के रिजल्ट एक दम बहतीन रिजल्ट आ रहे हैं थोड़ा गिरावत है के रिजल्ट काफी अच्छे थे as well as mcx के रिजल्ट इतने खास नहीं है वेकार रिजल्ट आये हैं कम रिजल्ट आते हुए नजर आ रहे है और किट फार्मा के रिजल्ट दूर रही है नेगटिव रिजल्ट अबट कंपनी फिर भी पाफॉम करके दिखा रही है गुजरात अमुजा काफी बैठरी रिजल्ट है अच्छे इसके रिजल्ट यहां पर दूर रहे है और अगर बात करते हैं आप दूसरी लाष्ट अगर गनेश इको स्फेर इसके रिजल्ट भी यहां पर फलैट नजर आ रहे है तो यहां पर 11 companies के if I'm not wrong result थे तो जो आपकी तरफ पेश किया गए अगर वीडियो अच्छी लगे हो like, comment, share करिये और कौन से वीडियो आपको किस company के result आपके पास आपको अच्छे लगे उसे comment करिये और आपके पास कौन से शेयर है इनमें से आप उसे भी comment कर सकते है तो अगर वीडियो अच्छी लगे हो like, comment, share करिये हमारी चानल बहुत सा फिने शेयर बढ़ा को subscribe करें शेयर करें फिर में फ्रेंज के साथ हो thank you so much God bless